हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है SOL Solutions. मैं चंदन कुमार हाजिर हूँ आप सभी के सामने अपनी एक और नई वीडियो के साथ। सो गाइस, आज की इस नई वीडियो में हम बात करेंगे उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग के स्टूडेंट्स हैं या फिर एनसी वेब के स्टूडेंट्स हैं या फिर वे दिल्ली यूनिवर्सिटी में किसी भी रेगुलर कॉलेज के स्टूडेंट्स हैं। उन सभी के पास में बीए प्रोग्राम का कोर्स है या फिर वे पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स के स्टूडेंट्स हैं। बस ये ध्यान रखना है आप सभी के पास में political process and institutions and comparative perspective का सब्जेक्ट है। तो आज की नई वीडियो आप सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाली है, क्योंकि ये पॉलिटिकल साइंस का जो आपका सब्जेक्ट है ये कॉमन सब्जेक्ट, आप अगर बीए पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स के स्टूडेंट्स हैं तो फोर्थ सेमेस्टर में पढ़ते हैं, अगर आप बीए प्रोग्राम के स्टूडेंट्स हैं तो आप इसको सेकंड सेमेस्टर में भी पढ़ते हैं। इसके अलावा हो सकता है कि आपको अलग किसी कोर्स में भी इसमें दिया हो। तो बाकी ये अगर आपके पास में कुल मिलाकर सब्जेक्ट है तो ये वीडियो आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। आज हम आप सभी के एक दिल्ली यूनिवर्सिटी के प्रीवियस ईयर के question paper की बात करेंगे। आप ये देख सकते हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी का ही ये पेपर है। कैसे पहचानेंगे, टॉप पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आप सभी को दिख जाएगा नंबर ऑफ पेजेस कितने हैं। राइट साइड पे आपको अपना रोल नंबर लिखना होता है, इमीडिएटली ये डायरेक्टली मेंशन होता है आपके पेपर में। और पेपर जो है आप सभी के 75 मार्क्स का आएगा, तीन घंटे की टाइमिंग मिलेगी। आप सभी को कितने क्वेश्चन करने हैं, चार क्वेश्चन करने हैं या पाँच क्वेश्चन करने हैं, ये यहाँ पर लिखा हुआ आता है। सभी क्वेश्चन की वेटेज कितनी की है ये यहाँ लिखा आएगा। और इसके बाद में आप सभी को अपना पेपर का जो लैंग्वेज है, या तो आप इंग्लिश लैंग्वेज में या फिर आप अपना पेपर हिंदी लैंग्वेज में, दोनों में से किसी भी भाषा में कर सकते हैं। और यही इंस्ट्रक्शंस जो है नीचे हिंदी में भी आप सभी के लिए लिखी हुई है। तो यहाँ पर हम बात करेंगे क्वेश्चंस की कि क्या-क्या क्वेश्चन आप सभी के पेपर में आए। सबसे पहली बात तो आप पहला क्वेश्चन देखेंगे, विकास की प्रक्रिया में सत्तावादी शासनों की भूमिका का समालोचनात्मक मूल्यांकन कीजिए या परीक्षण कीजिए। तो ये क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल है और ये रिपीटेड क्वेश्चन है, ये हर साल रिपीट होने वाला क्वेश्चन है। तो ये क्वेश्चन आप सभी को करके जाना ही जाना है। ये question paper में बार बार अगेन एंड अगेन पूछा ही जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर ये रहा, यहाँ पर कि भाई उत्तर साम्यवादी राज्यों में लोकतांत्रिकरण की प्रक्रियाओं का व्याख्या कीजिए। इसमें आपको ये बताना है कि भाई साम्यवादी राज्यों में लोकतांत्रिकरण की क्या भूमिका है, क्या भूमिका नहीं है, इसको आपको एक्सप्लेन करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, क्या आपको लगता है अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली बहुसंस्कृति समाज के लिए अत्यधिक प्रतिनिधिक है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये पेपर में रिपीट होता है। क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली। अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली का मतलब यहाँ पर सबसे पहले आप सभी को ये ध्यान रखना है कि किसी एक पर्टिकुलर एरिया में जितने लोग रहते हैं उनके जो रिप्रेजेंट करने वाले जो लोग होते हैं उसको हम बोलते हैं। अब भाई बहुसंस्कृति समाज के लिए अधिक, यानी फॉर एग्जांपल अगर किसी भी एक सोसाइटी में कई तरह के धर्म के समाज में लोग रहते हैं तो उस ऐसे समय में एक पर्टिकुलर धर्म से या समाज से एक पर्टिकुलर जाति का व्यक्ति प्रतिनिधित्व करे, ये कहीं ना कहीं सही है गलत, आप सभी को ये बताना है। जैसे किसी क्षेत्र में अधिकतर हिंदू रहते हैं तो वहाँ पर हिंदू ही प्रतिनिधित्व करें। अगर किसी क्षेत्र में केवल मुस्लिम ही ज़्यादा रहते हैं तो मुस्लिम ही वहाँ पर प्रतिनिधित्व करें। तो क्या आपको ऐसा लगता है कि ये सही होगा? तो आपको यहाँ पर इसको एक्सप्लेन करना है, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, पश्चिमी देशों में दलीय व्यवस्था के उदय और इसके ऐतिहासिक संदर्भ की चर्चा करनी है। यानी पश्चिमी देशों में राजनीतिक दलों का उदय किस प्रकार से हुआ है और इनकी प्रकृति कैसी रही है, इसके बारे में आप सभी को यहाँ पर एक्सप्लेन करना है इस वाले क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर है। इस वाले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है, समकालीन समय में विकासशील देशों में दलीय व्यवस्था के संदर्भ की चर्चा कीजिए। यानी वर्तमान समय में विकासशील देशों में दल के इस प्रकार के राजनीतिक पार्टी किस प्रकार की है, क्या प्रवृत्ति है उनकी, क्या भूमिका है, किस प्रकार से कार्य करती है और इसका उदय होने का क्या कारण है, ये आपको एक्सप्लेन करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, राष्ट्रीय राज्य के निर्माण में विभिन्न मुद्दों और चुनौतियों की समालोचनात्मक मूल्यांकन करना है। यहाँ पर देखो, कोई भी देश है उसका अगर निर्माण होता है तो उसके क्या-क्या विभिन्न मुद्दे होते हैं और उसके सामने क्या-क्या एक चुनौतियाँ होती है, आपको ये एक्सप्लेन करना है। यानी देश कोई निर्माण होता है तो उसके लिए सबसे पहली बात तो वो किसी न किसी क्षेत्र से अलग होता है, तो विकास उसका एक प्रमुख लक्ष्य होता है, विकास एक प्रमुख मुद्दा हो सकता है, शांति हो सकता है। और शांति के बाद में अगर हम बात करें तो अर्थव्यवस्था का तेजी से विकास, ये विकास के अंदर ही आ जाएगा और हम बात कर सकते हैं कि एकता की भाव हो जाएगी। तो ये कुछ मेनली रीज़न है, इन सभी के आपको इसमें एक्सप्लेन करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप सभी से पूछा गया है कि कई नीतिगत सुधार के बाद भी वो राजनीतिक व्यवस्था में महिलाओं की भागीदारी जो है निराशाजनक है। यानी बहुत सारे महिलाओं के लिए हमने क्या कर रखा है, कार्य किए हैं। जैसे अगर आप देखोगे तो पंचायती राज व्यवस्था में 33% हमने आरक्षण दिया है, लेकिन परंतु महिलाएँ जो है आज भी कहीं ना कहीं समाज में पिछड़ती जा रही है। तो इस वाले कॉन्सेप्ट को आपको बताना है, या फिर ये सुधार होने के बाद भी महिलाएँ अपनी भूमिका क्यों नहीं निभा पाती। जैसे पंचायतों में हमने महिलाओं के लिए 33% आरक्षण कराए, परंतु लोकसभा और विधानसभा के चुनाव में अभी तक महिलाओं के लिए कहीं पर भी आरक्षण की व्यवस्था नहीं की गई। दूसरी बात, जहाँ पर ग्राम पंचायत के लिए अगर या फिर नगर पालिका के लिए हमने आरक्षण की या कुछ नीति उनके लिए बनाई भी है तो उसमें महिलाओं का कोई वजूद ही नहीं है। जब तक पुरुष जो है अपनी उसके अंदर भूमिका सुनिश्चित नहीं करते, जब तक पुरुष उसके निर्णय उस घर के जब तक अच्छे से नहीं लेते, या फिर जब भी कोई पैम्पलेट बनता है पंचायती राज चुनाव का, तो एक तरफ अगर महिला होती है तो दूसरी तरफ अगर आप यहाँ पर देखोगे कि भाई पुरुष की फ़ोटो भी ज़रूर छपती है।
यहाँ पर क्या है, जो पुरुष जो है उसकी फ़ोटो भी क्या होती है, ज़रूर छपती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो पुरुष होता है वो प्रधान माना जाता है और पुरुष जो है हर एक घर के अंदर अपनी मुख्य भूमिका को सुनिश्चित करता है। इस वजह से हम कह सकते हैं। और लास्ट में आपका शॉर्ट नोट है। अगर आपकी राइटिंग स्पीड बहुत अच्छी है तो आपको शॉर्ट नोट ज़रूर अटेंड करना चाहिए, क्योंकि शॉर्ट नोट के आप सभी के पेपर में फ़ायदे होते हैं। क्वेश्चन ये है कि भाई लोक भावना और लामबंदी, यानी जो मजदूर लोग हैं उनके लिए जो हम कार्य करते हैं उसके बारे में मिश्रित प्रतिनिधित्व के बारे में बताना ये इंपॉर्टेंट है, आपसे पेपर में पूछा जाता है। और अगली चीज़ है महिलाओं पर युद्ध का क्या प्रभाव पड़ता है। जैसे कोई भी युद्ध होता है तो महिलाओं पर भी उसका प्रभाव पड़ता है। जैसे एग्जाम्पल मैं आप सभी के सामने देना चाहता हूँ कि पुरुष तो ज़्यादातर आर्मी में, सेना में चले जाते हैं, तो जो देश की अर्थव्यवस्था संभालने की जो जिम्मेदारी है वो महिलाओं के ऊपर ही आ जाती है। मैं आपको एक बहुत सुंदर सा एग्जाम्पल लेके समझाने की कोशिश करूँगा। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में हम देखते हैं कि जो ब्रिटेन है, ब्रिटेन में जब प्रथम विश्व युद्ध हुआ तो ब्रिटेन के ज़्यादातर पुरुष जो है वो क्या करने चले गए, युद्ध में चले गए। और उस समय महिलाओं को उद्योगों में काम करना पड़ता था, घरेलू कार्य भी करना पड़ता था, तो कार्य का बोझ महिलाओं पर बढ़ जाता है। दूसरी चीज़, हमने युद्ध का महिलाओं पर एक प्रभाव देखा जो ब्रिटेन के अंदर ही सबसे पहले महिलाओं को रिप्रेजेंटेटिव यानी अधिकार मिले। उसका रीज़न ये था कि महिलाएँ जो है वो सशक्त हुई, क्योंकि ज़्यादातर पुरुष युद्ध में जाते थे, तो महिलाओं ने अर्थव्यवस्था के क्षेत्रों में या समाज की सोसाइटी के अन्य क्षेत्रों में अपनी जो भूमिका थी उस भूमिका को बढ़ाने में कहीं ना कहीं अपनी मुख्य भूमिका निभाई। तो इस आधार पे आप ये कह सकते हो। अगला कॉन्सेप्ट है राष्ट्र, राज्य और वैश्वीकरण। देखो, वैश्वीकरण एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। वैश्वीकरण इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट इसलिए बन जाता है क्योंकि आज विश्व की अर्थव्यवस्थाएं जो है आपस में वैश्वीकरण के थ्रू जुड़ती जा रही है। एक अकेला देश ए है तो वो विश्व के और देशों के साथ धीरे धीरे क्या होता जा रहा है, अपनी अर्थव्यवस्था को जोड़ता जा रहा है, अपनी इंडस्ट्री को दूसरे देशों में भेज रहा है, दूसरे देशों की इंडस्ट्रीज उसके देश में आ रही है। अब इसके कई तरीके के हमें आयाम दिख रहे हैं, तो इसके कई लाभ भी हो रहे हैं, कई नुकसान भी हो रहे हैं। तो राज-, राष्ट्रों को एक फ़ायदा ये मिल रहा है कि आप पहले के समय में जितने भी एम्प्लॉयमेंट के सोर्स थे वो सारी की सारी गवर्नमेंट ही सारी की सारी व्यवस्थाएं करती थी, परंतु आज के ज़माने में अगर हम बात करें तो गवर्नमेंट ये सारी व्यवस्थाएं बिल्कुल भी नहीं करती। ये सारी की सारी जो व्यवस्थाएं ये हमारी जो नॉर्मल लोग हैंगे उनको करना होता है। यानी फॉर एग्जांपल जिनकी फैक्ट्री है तो सरकार को एम्प्लॉयमेंट से थोड़ा सा छुटकारा मिल गया। दूसरी बात, देशों को नई नई तकनीकें मिल रही हैं, इसका लाभ हो रहा है। वैश्वीकरण के कारण आपके देश में बाहरी कंपनी आ रही है, आपके देश में काफ़ी सारा इन्वेस्टमेंट हो रहा है। उस इन्वेस्टमेंट से आपके देश में जो एफडीआई है, एफडीआई मीन अगर हम हिंदी में बात करें तो प्रत्यक्ष विदेशी निवेश, इसे हिंदी में बोलते हैं प्रत्यक्ष विदेशी निवेश, और इंग्लिश में कहते हैं फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। यानी विदेशों का जो इन्वेस्टमेंट आपके देश में होता है उसका कहीं ना कहीं आपके ऊपर बहुत ज़्यादा लाभ देखने को मिलता है। आप सभी को ये ध्यान रखना है।
इसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पर फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के अलावा अगर हम बात करें तो आज हमारी सरकारें जो हैं उन सरकारों का जो दायरा है वो धीरे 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 सीमित होता जा रहा है। वो संविधान निर्माण में एक बात आपको ध्यान रखना है। दूसरी बात, संविधान निर्माण के अलावा संसदीय कार्यालयों में या फिर जो सरकार की जो राजनीति की पॉलिसी है केवल वहीं तक सिमट के रह गई। आज किसी देश की नागरिकता पाने में अब सरकारों की मुख्य भूमिका नहीं रह गई कि सरकार के ऊपर हमें निर्भर रहना। आप किसी देश में नागरिकता लेना चाहते हो, आप उस देश में अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट कर दो, आपको वहाँ पर तब भी, भी नागरिकता मिल जाएगी। तो नागरिकता आज के समय में कोई बड़ी बात नहीं रह गई। तो इस बिहाफ पे, इस कंक्लूजन पे हम ये बात कह सकते हैं कि भाई ये कुछ ऑलमोस्ट क्वेश्चन थे, आपके आठ क्वेश्चन आए थे। अगर आप लोग हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। आपके स्क्रीन पर ये नंबर शो हो रहा है। इसके अलावा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी के लिए कुछ वेरियस लिंक दिए जाएंगे। उन लिंक के थ्रू हमसे आप सोशल मीडिया के अलग अलग प्लेटफॉर्म से कनेक्ट होना चाहें तो आप कनेक्ट हो सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। बारह सौ लोग लगभग हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अगर आप लोगों ने अभी तक जुड़ना शुरू नहीं किया है तो आप लोग भी अवश्य जुड़ें और अधिक से अधिक मित्रों तक इस वीडियो को शेयर करें ताकि वो अपने एग्जाम से पहले ये अच्छे पता लगा पाएँ कि किस तरीके के क्वेश्चंस जो हैं उनके एग्जाम में पूछे जाते हैं और किस तरीके के क्वेश्चन उन्हें तैयार करने चाहिए। बाकी आगे मैं आप लोगों के लिए इसी प्रकार की वीडियोस बनाता रहूँगा। अगर आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमें सब्सक्राइब करें। बाकी मिलता हूँ आप सभी से अपनी अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।